पुछ जाती है रानी मरघट पर तु जबाब दिया है महराज ने कहे है रानी हम ऐसे पुत्र को नहीं दफना सकते क्योंकि याद करोगो पुरानी जब तुमसे मैंने घड़ा उठवाने के लिए कहा था तब भी तुमने धर्म की बात को सामने रख दिया था कहा था कि अगर घड़ा उठवा देंगे तो धर्म चला जाएगा आज में भी अगर पुत्र को दफना देंगे तो हमारा भी धर्म चला जाएगा इसलिए रानी आरे करी को और इंटा का चुकाई दे करी को आरे करी को ओ पुत्र का चुकाई दे करी को पुत्र करी के रूप में हमें कोई भी बस तु दे हो बेटा को दफना देंगे रानी करी को हो के रोटा का चुकाई दे करी को पर पिन कर लिये जान नहीं दूदाया पर भर जे हमारो है पिन कर लिये जान नहीं दूदाया पर घर जे हमारो है तु रानी बोली महराज महराज ये पुत्र केवल आवारा नहीं है इस पुत्र पर अधिकार तु तुमारा भी है महराज अधिले को मरे नाई मेरो सहिया आवो गोर्ड तुमारा है मेरे सहिया ने प्रेक गया कर यो दुखिया पे ये खार्च पिया गर ले रो है तकाद का देगर को अर्फर को हो वोई तकाद का जेगने को आज महराज बोले है कौन को पुत्र कौन की रोनी गंपावन रहने ठुटाई रानी जब मैं भी जल वरने के लिए गया था तब तुमने रा घड़ा नहीं उठवाया था कौन को पुत्र कौन की रानी गंपावन रहने ठुटाई पर ले की घड़ा चले आवे गोतना हमसे बोली वानी मेरी रानी हो मनी हादी गाड़ा यू ठाइलो मरो भ्याली करो ना तन्नी को अरे बारी को मरो भ्याली करो अरे बारी को मरो भ्याली करो अरे बारी को मरो भ्याली करो ना तन्नी को झाल झाल